नमस्कार आप देख रहे हैं NMF News और मैं हूँ आपके साथ अजे ठाकूर IPL सीजन 11 के मैच नंबर 17 में पूने के मैदान पर आमने सामने थी चन्नेई सूपर किंग्स और राजिस्थान रोयल्स अपने नए घर पूने में चन्नेई ने धमाकेदार शुरुवात की मैच में चन्नेई ने पहले बल्ले बाजी करते हुए राजिस्थान रोयल्स के सामने 205 रनों का लक्ष रखा चन्नेई की ओर से सबसे ज्यादा शेन वाटसन ने 106 रनों की पारी खेली इस दोरान वाटसन ने 9 चौके और 6 छक्के जड़े वाटसन के अलावा रहना ने 46 और ब्रावो ने 24 रनों की पारी खेली राजिस्थान के ओर से श्रेयस गोपाल ने 3 तो वही बेन लॉगलिन ने 2 विकेट चटका है 205 रनों के लक्ष का पीछा करने उतरी राजिस्थान रोयल्स अपने 20 ओवर में महज 140 ही रन बना सकी पर्ण शर्मा के खाते में 2-2 विकेट आए तो वही शेन वाटसन ने भी एक विकेट हासिल किया 106 रनों की पारी खेलने के बाद एक विकेट चटकाने वाले शेन वाटसन को मैन अफ दे मैक चुना गया इस मैच को जीतने के बाद CSK अब पॉइंट स्टेबल पर पहले पाइदान पर आ गई है चार मैच में तीन जीत और एक हार के साथ CSK के 6 पॉइंट्स है IPL से जुड़ी खबरों के लिए आप देखते रहे NMF News और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले